Hello friends, welcome back to our YouTube channel Basant Bhardwaj. दोस्तों, Computer 2020 सीरीज़ का जो भी वीडियो अपलोड किए हैं उसका रिस्पांस बहुत अच्छा आ रहा है। सपोर्ट करने के लिए आप सभी को धन्यवाद। तो दोस्तों चलते हैं आज Computer 2020 सीरीज़ के पार्ट 5 की ओर, जहां कुछ नए कुछ पुराने 20 बहुविकल्पीय प्रश्न पर चर्चा करेंगे। और जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि प्रत्येक दिन सुबह 8 बजे वीडियो लाइव आता है, उस समय आप लाइव चैट में अपना आंसर कमेंट कर देख सकते हैं कि टोटल 20 क्वेश्चन में आपका कितना सही हुआ है। और वीडियो के अंत में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि टोटल 20 क्वेश्चन में आपका कितना सही हुआ है, 10 सही हुआ है, 15 सही हुआ है, 18, 19 और 20 जो भी सही हुआ है, आउट ऑफ 20 कितना सही हुआ है वह वीडियो के अंत में ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स, एक बात बताना चाहूँगा कि जब भी आप वीडियो देखने के लिए बैठे तो अपने पास कॉपी कलम ज़रूर रखें ताकि सभी क्वेश्चंस को नोट डाउन कर सके। अगर फ्रेंड्स आप आंसर और क्वेश्चन नहीं लिखना चाहते, क्वेश्चन आंसर नहीं लिखना चाहते हैं, अगर आप इस वीडियो का PDF प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, वहाँ आपको इस वीडियो का लिंक और इस वीडियो का PDF दोनों मिल जाएगा। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन कर ले ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो में हम input output based 20 multiple choice question को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन है, dot matrix, desk jet, ink jet and laser are all types of which computer peripherals. यानी डॉट मैट्रिक्स है, डेस्क जेट है, इंक जेट है एंड लेजर, ये सभी कौन सा पेरिफेरियल्स है? Option A printers, option B software, option C monitors और ऑप्शन डी कीबोर्ड्स। आप जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रिंटर्स। यानी जो भी नाम दिया हुआ है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंट है या फिर डेस्क जेट है, इंकजेट है, लेजर है, ये सभी क्या है, प्रिंटर है। तो क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रिंटर।
Question number 2, the device primarily use to provide hard copy is the, यानी मुख्य रूप से हार्ड कॉपी प्रोवाइड करने के लिए किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है? Option A CRT, option B computer console, option C printer, option D card reader. तो जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रिंटर, क्योंकि देखिए CRT क्या है, CRT monitor है, ठीक, इस पर रिजल्ट डिस्प्ले होगा, सॉफ्ट कॉपी मिलेगा हमें, हार्ड कॉपी नहीं मिलेगा। कंप्यूटर कंसोल है, कंप्यूटर कंसोल क्या है, कंप्यूटर कंसोल को हम लोग सिस्टम कंसोल भी कहते हैं। यह क्या है कि a text entry and display device for system, यानी टेक्स्ट एंट्री, इसमें हम टेक्स्ट को इंटर कर सकते हैं और यह हमें डिस्प्ले करके टेक्स्ट को दिखाएगा। और कार्ड रीडर है, कार्ड रीडर का उपयोग आप जान ही रहे हैं, किसी भी कार्ड को रीड करने के लिए, कार्ड रीडर का मेमोरी को रीड करने के लिए हम लोग कार्ड रीडर का उपयोग करते हैं। तो हार्ड कॉपी के लिए हम जिस डिवाइस का उपयोग करते हैं वो हमारा है प्रिंटर। तो क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर हो जाएगा printer, option C. Question number 3, which one is not an input device. निम्न में कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? Option A keyboard, option B mouse, option C speaker और ऑप्शन डी स्कैनर। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्पीकर। जैसे कीबोर्ड क्या है, कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है। ऑप्शन बी माउस है, माउस क्या है, इनपुट डिवाइस है। और ऑप्शन डी स्कैनर, स्कैनर भी क्या है, इनपुट डिवाइस है। तो क्वेश्चन में कह रहा है which one is not an input device, यानी निम्न में कौन इनपुट डिवाइस नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्पीकर, क्योंकि स्पीकर क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है। Question number 4, what are the two types of monitor? Option A CRT and DVD, option B CRT and LCD, option C DVD and VCD, option D LCD and DVD। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर हो जाएगा option B CRT and LCD। देखिए ऑप्शन नंबर ए में CRT क्या है, मॉनिटर है, लेकिन DVD क्या है, स्टोरेज डिवाइस है। सेम उसी तरीका से ऑप्शन नंबर सी में DVD storage device है और ऑप्शन नंबर डी में भी DVD storage device है, लेकिन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि what are the two types of monitor. ठीक, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, CRT and LCD। Question number 5, dash keys are present on the top row of the keyboard, यानी कीबोर्ड के सबसे टॉप रो में कौन सा बटन प्रेजेंट होता है? Option A function, option B typewriter, option C numeric और ऑप्शन डी नेविगेशन। तो फ्रेंड जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फंक्शन की, यानी आप कीबोर्ड में देखते होंगे सबसे ऊपर वाला लाइन जो होता है उसमें कौन सा बटन रहता है, तो फंक्शन बटन रहता है, जिसमें F1, F2, F3, F4, F5 से लेकर के F12 तक इंकित किया हुआ रहता है। तो क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर हो जाएगा option A function. Question number 6, to what temporary area can you store text and other data and later paste them to another location, यानी वह कौन सा टेम्प्रोरी एरिया है जहां आप टेक्स्ट को या फिर अदर डाटा को स्टोर करके रखते हैं, यानी टेम्प्रोरी स्टोर करके रखते हैं और बाद में उसे किसी दूसरे लोकेशन पर पेस्ट करते हैं। Option A the clipboard, option B ROM, option C CD ROM और option D the hard disk. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए the clipboard. जैसे फ्रेंड्स आप एक एग्जांपल ले सकते हैं, हैंड हेल्ड डिवाइस जो हमारा स्मार्टफोन है, यह भी एक कंप्यूटर ही है। इसमें जब भी हम किसी टेक्स्ट को कॉपी करते हैं ठीक, तो क्या होता है, वो स्टोर होकर के रहता है। कहाँ स्टोर होता है? क्लिपबोर्ड पर। अगर आप कहीं पेस्ट कर रहे हैं, डायरेक्ट पेस्ट का अगर ऑप्शन नहीं दे रहा है तो वहाँ पर क्या क्लिपबोर्ड का ऑप्शन देता है। जब हम क्लिपबोर्ड पर क्लिक करते हैं तो उसमें जो डाटा हम कॉपी किए हैं, जो टेक्स्ट हम कॉपी किए हैं, वो टेक्स्ट हमें दिखाई देता है और वहाँ से हम पेस्ट कर लेते हैं। तो टेम्प्रोरी पेस्ट जो होता है वह कहाँ होता है? Option A, the clipboard. Question number 7, which output device is used for translating information from a computer into pictorial form on a paper? Option A mouse, option B plotter, option C touch panel और ऑप्शन डी कार्ड पंच। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर हो जाएगा option B plotter. Codes consisting of lights and dark marks which may be optically read is known as. Option A mnemonic, option B barcode, option C decoder और option D all of the above. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बारकोड। यानी कहता है कि लाइटेड एंड डार्क मार्क्स, ठीक, लाइटेड होगा या फिर डार्क मार्क्स कंसिस्टिंग कोड होगा, ठीक। जैसे कि आप कोई भी प्रोडक्ट्स खरीदते होंगे तो उस पर देखते होंगे लाइनिंग किया हुआ एक कोड रहता है, डार्क लाइन किया हुआ ब्लैक कलर का लाइन से एक कोड लिखा हुआ रहता है। उस कोड को शायद कहता है कि ऑप्टिकली रीड किया जाता है, ठीक, उसे हम क्या कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर हो जाएगा B barcode. Question number 9, a device for converting handwriting impressions into coded characters and positional coordinates for input to a computer is. Option A touch panel, option B mouse, option C WAN और ऑप्शन डी राइटिंग टेबल। तो फ्रेंड जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राइटिंग टैबलेट। यानी राइटिंग टैबलेट के माध्यम से हम क्या करते हैं, जैसे किसी भी कॉपी पर हम हैंड राइटिंग लिखते हैं, सेम उसी तरीका से हम राइटिंग टेबलेट जो होता है उसके ऊपर लिखते जाते हैं और वो कंप्यूटर को इनपुट देते जाता है। तो यह कैसे करता है, पोजिशनल कोऑर्डिनेट्स के अनुसार इनपुट देता है कंप्यूटर का। तो क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर हो जाएगा option D writing tablet. Question number 10, any device that performs signal conversion is option A modulator, option B modem, option C keyboard और ऑप्शन डी प्लॉटर। यानी सिग्नल कन्वर्जन के लिए किस मतलब डिवाइस का उपयोग किया जाता है। तो जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए मॉड्यूलेटर। मॉड्यूलेटर क्या करता है, सिग्नल कन्वर्जन करता है। तो क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर हो जाएगा option A modulator. Question number 11, which printer use a combination of laser beam and electrophotographic technique. यानी वह कौन सा प्रिंटर है जिसमें लेजर बीम और इलेक्ट्रोफोटोग्राफिक टेक्निक का उपयोग किया जाता है। Option A laser printers, option B dot matrix, option C line printer और ऑप्शन डी डेजी व्हील। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लेजर प्रिंटर। यानी लेजर प्रिंटर में दोनों टेक्निक का कॉम्बिनेशन रहता है, लेजर बीम और इलेक्ट्रोफोटोग्राफिक टेक्निक उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लेजर प्रिंटर्स। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। Question number 12, the output quality of a printer is measured by. यानी प्रिंटर का जो आउटपुट क्वालिटी है वह किसके माध्यम से मेजर किया जाता है। Option A dot per inch, option B dot per square inch, option C dots printed per unit time, option D all of the above. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर है option B dot per square inch, यानी प्रिंटर का जो आउटपुट क्वालिटी होता है वह डॉट पर स्क्वायर इंच के अनुसार मेजर किया जाता है। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। क्वेश्चन नंबर 13 में कहता है कि which of the following is not an output device of a computer. क्या कह रहा है कि not an output device of a computer. Option A printer, option B keyboard, option C video, option D CRT screen. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कीबोर्ड। देखिए क्वेश्चन में क्या क्या रहता है, not an output device, यानी आउटपुट डिवाइस नहीं है। तो ऑप्शन ए प्रिंटर, ये तो है ही output device. Option C VDU यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट, ये भी है। और तीसरा CRT screen यानी कैथोड रे ट्यूब स्क्रीन जो होता है यह भी हमारा आउटपुट डिवाइस ही है। ठीक, तो आउटपुट डिवाइस कौन नहीं है, ऑप्शन बी कीबोर्ड। तो क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो फ्रेंड्स चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। क्वेश्चन नंबर 14 में कह रहा है the joystick is a dash stick that moves the cursor in the direction the stick is moved, यानी जॉयस्टिक कैसा स्टिक है जो ग्राफिक स्क्रीन को मूव करता है, किस डायरेक्शन में, तो जिस डायरेक्शन में हम स्टिक को मूव करते हैं। तो यह कैसा स्टिक है, option A parallel stick, option B horizontal stick, option C straight stick और ऑप्शन डी वर्टिकल स्टिक। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्टिकल। ठीक है, joystick is a vertical stick, यानी जॉयस्टिक कैसा स्टिक है, एक वर्टिकल स्टिक है जो मूव करता है कर्सर को, जिस डायरेक्शन में हम स्टिक को मूव करेंगे उसी डायरेक्शन में ग्राफिक कर्सर जो होगा वो मूव करेगा। जैसे आप लोग देखे होंगे जब जेसीबी से वर्क हो रहा होता है तो जेसीबी का जो गियर होता है, स्टिक जो लगा हुआ रहता है, ठीक, वो स्टिक जिस डायरेक्शन में मूव करता है उसी डायरेक्शन में जेसीबी का जो बकेट होता है जिसके माध्यम से वो मिट्टी को खोदता है या फिर कोई सामान को उठाता है, उसी डायरेक्शन में मूव होता है। सेम उसी तरह का होता है हमारा जॉयस्टिक। जॉयस्टिक का मुख्य रूप से गेम खेलने के लिए उपयोग किया जाता है।
तो क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्टिकल स्टिक। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन नंबर 15 में कहता है कि dash consist of a spherical ball, यानी किस चीज़ में स्फेरिकल बॉल युक्त होता है, ठीक, कंसिस्ट होता है, which move within a socket and has a stick mounted on it, जो कि सॉकेट के माध्यम से मूव होता है और उसके ऊपर क्या लगा हुआ रहता है, एक स्टिक लगा हुआ रहता है। तो ऑप्शन ए है जॉयस्टिक, ऑप्शन बी है ट्रैक बॉल, ऑप्शन सी है वेब कैमरा, ऑप्शन डी है all of the above. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जॉयस्टिक, यानी joystick consist of a spherical ball, ठीक, जॉयस्टिक में एक स्फेरिकल बॉल होता है जो सॉकेट के माध्यम से मूव करता है और उस सॉकेट के ऊपर पर एक स्टिक लगा हुआ रहता है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जॉयस्टिक। तो फ्रेंड्स चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 में कहता है कि the user moves the track ball, यानी यूजर क्या करता है, ट्रैक बॉल को मूव करता है with the help of the stick, stick के माध्यम से वो मूव करता है। That can be moved dash to move and position the cursor of the desired location. Option A left, option B right, option C forward और backward, option D all of the above. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर हो जाएगा option D all of the above, यानी जॉयस्टिक जो होता है, ठीक, जॉयस्टिक का जो स्टिक होता है उसको हम लेफ्ट भी मूव कर सकते हैं, राइट भी मूव कर सकते हैं, फॉरवर्ड भी कर सकते हैं और बैकवर्ड भी, आगे पीछे भी मूव कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option D all of the above. तो फ्रेंड्स चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 17 पर। क्वेश्चन नंबर 17 में कहता है कि joysticks typically have a button on dash that is used to select the options pointed by the cursor. Option A bottom, option B left, option C right और ऑप्शन डी टॉप। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी जॉयस्टिक के सबसे ऊपर में एक बटन होता है। जैसे मान लीजिए कि जैसे ट्रैक्टर का गियर है, कोई भी गाड़ी का गियर है, तो उसको जैसे हैंड ब्रेक आप देखे होंगे, क्या होता है कि हैंड ब्रेक के ऊपर एक बटन जैसा रहता है, उस बटन को दबाने के बाद जा कर के ब्रेक जो होता है उसको खींचा जाता है। किसी भी गाड़ी में हैंड ब्रेक रहता है दिया हुआ, ठीक। तो जिस तरीका से उस बटन को दबा करके हैंड ब्रेक खींचा जाता है, सेम उसी तरीका से हमारा जॉयस्टिक जो है इसके ऊपर एक बटन लगा हुआ रहता है। जब हम किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है तब उस बटन को प्रेस करते हैं। जैसे माउस में लेफ्ट क्लिक करते हैं हम लोग, किसी भी फाइल या फोल्डर को सिलेक्ट करना होता है तो हम लेफ्ट क्लिक करके उस पहले तो ड्रैग करके उस फाइल या फोल्डर पर ले जाते हैं कर्सर को, उसके बाद क्लिक करते हैं, दबाते हैं, तब जा कर के वो ऑप्शन सेलेक्ट होता है। उसी तरह से <clears throat> joystick में भी उसके सबसे ऊपर, जॉयस्टिक के सबसे ऊपर एक बटन लगा हुआ रहता है। जब उस बटन को हम प्रेस करते हैं तो कोई भी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होता है या पॉइंटेड होता है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टॉप। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर ले, वीडियो में कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 18 में कहता है the dash is a pointing device, ठीक, that is much like an inverted mouse, यानी जिस माउस का हम लोग उपयोग करते हैं सेम उसी के जैसा रहता है, ठीक। Option A joystick, option B track ball, option C USB, option D scanning device. तो फ्रेंड्स जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ट्रैक बॉल। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन नंबर 19 में कहता है a web camera is a video capturing device, यानी वेब कैमरा क्या है, वीडियो कैप्चरिंग डिवाइस है, attach to the computer system, जो कंप्यूटर सिस्टम से अटैच किया जाता है, मोस्टली यूजिंग ए, जिसमें मुख्य रूप से किस चीज़ का उपयोग किया जाता है, यानी वेब कैमरा को हमें जब कंप्यूटर से कनेक्ट करना होता है तो हम किसका उपयोग करते हैं। तो आप option A socket, option B USB port, option C cable और option D none of the above. तो जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी USB port. यानी हम जब वेब कैमरा को कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट करते हैं तो मुख्य रूप से हम USB port का उपयोग करते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी USB port. तो फ्रेंड्स चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 20 के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर 20 कहता है कि web camera is used for video dash, यानी वेब कैमरा का उपयोग वीडियो को क्या करने के लिए किया जाता है। Option A conferencing, option B security, option C control input device और option D all the above. तो जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट कीजिए, आपका टाइम शुरू होता है अब। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कॉन्फ्रेंसिंग, यानी वेब कैमरा का उपयोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने के लिए किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कॉन्फ्रेंसिंग। तो फ्रेंड्स आशा करता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। वीडियो में कमेंट करके यह ज़रूर बताएं कि आउट ऑफ 20 आपका कितना आंसर सही हुआ है, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम इस तरह के एजुकेशनल वीडियो डेली अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं, तो जब आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो आप इस वीडियो का लुत्फ़ उठा सकते हैं और इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकते हैं, वीडियो से पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, have a nice day, thank you.